दोस्तों, आज बहुत ही बड़ी न्यूज़ निकलकर सामने आई है, जिसमें ये बताया जा रहा है कि इंडियन गवर्नमेंट ने फिर से 54 चाइनीज एप्लीकेशन को बैन कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, जिसमें से जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर एप्लीकेशन था वो था Free Fire. दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोगों को पता होगा कि Free Fire एक बहुत ही बड़ा पॉपुलर एप्लीकेशन था जो काफ़ी ज़्यादा लोग इंडिया के अंदर इस गेम को खेलते थे और फाइनली वो भी बैन हो गया है। दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि यार ये इंडियन गवर्नमेंट कर क्या रही है, कुछ दिन पहले भी कुछ एप्लीकेशन को बैन कर दिया था और आज भी कुछ एप्लीकेशन को फिर से बैन कर रही है। तो फाइनली दोस्तों, उन 54 एप्लीकेशन के नाम बताने वाला हूं जो इंडिया के अंदर बैन हो चुके हैं एंड इसका रीजन भी बताने वाला हूं कि इंडियन गवर्नमेंट ऐसा क्यों कर रही है कि जितने भी चाइनीज एप्लीकेशन हैं उनको धीरे धीरे बैन कर रही है। सो इस वीडियो को एक भी स्टेप स्किप नहीं करना और अगर आप ऐसे ही यूट्यूब से रिलेटेड टिप्स एंड ट्रिक की वीडियो देखना चाहते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर देना और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर देना। तो अब चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। अब दोस्तों, सबसे पहले मैं उन 54 चाइनीज एप्लीकेशन के नाम बता देता हूं जो इंडिया के अंदर बैन हो चुके हैं। दोस्तों, आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा कि जितने भी एप्लीकेशन इंडिया के अंदर बैन हो रहे हैं वो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे होंगे। दोस्तों, मैं उनका एक एक नाम लूंगा तो काफ़ी ज़्यादा वीडियो लंबी हो जाएगी। सो इसके लिए मैं आपको स्क्रीन पर शो कर दे रहा हूँ, आप वहाँ से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इसके बाद में आप उसको पढ़ सकते हैं। अब दोस्तों, सबसे मज़ेदार की बात यह है कि जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर एप्लीकेशन था Free Fire, उसका नाम लिस्ट में सबसे नीचे है। और दोस्तों फाइनली Free Fire भी बैन हो चुका है। दोस्तों, काफ़ी सारे लोग इससे नाराज़ हैं जो यूट्यूबर थे, जो Free Fire से रिलेटेड वीडियो डालते थे और उनके मिलियंस में व्यू जाते थे या फिर मिलियंस में उसके सब्सक्राइबर थे। दोस्तों, वो काफ़ी ज़्यादा डीमोटिवेट होने वाले हैं क्योंकि Free Fire से रिलेटेड जो कंटेंट डालते थे अब उनको नहीं मिलेगा। और दोस्तों, मैं आपको बता देता हूं कि Free Fire जो था उसका जो मैक्स वर्जन था वो अभी भी प्ले स्टोर पर अवेलेबल है और कुछ ही टाइम में वो भी रिमूव हो जाएगा। अब दोस्तों फाइनली मैं आपको ये बता देता हूं कि इंडियन गवर्नमेंट ऐसा क्यों कर रही है। दोस्तों, मैं आपको बता देता हूं कि जितने भी चाइनीज एप्लीकेशन हैं वो जब आप डाउनलोड करते हैं तो वहां पर आपको उन एप्लीकेशन को यूज करने के लिए कुछ परमिशन को अलाउ करने के लिए बोलता है। अब दोस्तों, जब भी आप उसको अलाउ कर देते हैं तो आपको पता नहीं चलता, मुझे पता नहीं चलता, और जो हमारा डाटा है वो चाहे फ़ोटो हो, वीडियो हो, ऑडियो हो, माइक हो, कुछ भी हो, आपके फ़ोन का जितना भी उनका एक्सेस है वो उस कंपनी वाले के पास चला जाता है। अगर वो चाहे तो आपकी बातों को सुन सकता है, वो चाहे तो आपकी बातों को रिकॉर्ड कर सकता है, मतलब कुछ भी कर सकता है। तो इसके लिए इंडियन गवर्नमेंट ने बहुत ही बड़ा कदम उठाया है और जितने भी चाइनीज एप्लीकेशन है उनको धीरे धीरे बैन कर रहा है। अब दोस्तों, बहुत सारे लोगों के मन में ये डाउट होगा कि यार चाइना के अलावा अदर कंट्री के भी एप्लीकेशन इंडिया के अंदर मौजूद हैं। तो दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ कि ये गूगल मैप भी है जो अगर आप उसको यूज करते हो तो वहां पर उसका जो लोकेशन है उसको नो thanks या फिर यस करके उसका अप्लाई मांगता है। तो दोस्तों, वहां पर अगर आप नो thanks कर देते हैं तो भी आप उसको यूज कर सकते हैं, अगर आप उसको यस कर देते हैं तो भी आप उसको यूज कर सकते हैं।
तो दोस्तों इस तरीके से जो एप्लीकेशन है वो आपका कुछ भी बना बिगाड़ नहीं सकती और जो अलाउ करने के लिए बोलती हैं, जो चाइना की एप्लीकेशन है वो दोस्तों आपके साथ कुछ भी कर सकती हैं, आपके साथ पूरे मोबाइल का एक्सेस लेकर रखती हैं, जिससे आपका पूरा मोबाइल हैक हो सकता है। और जो उनकी बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं उनको वो सेल भी कर सकती हैं आपकी डाटा, जिससे वो करोड़ों में इनकम भी कर रहे हैं। तो दोस्तों इस तरीके से जो इंडियन की गवर्नमेंट है वो बहुत ही बड़ा कदम उठा लिया है और चाइना के जितने भी एप्लीकेशन है धीरे-धीरे उनको बैन कर रही है। तो दोस्तों आपको ये न्यूज कैसी लगी और आपका जो ये इंडियन गवर्नमेंट का कदम था वो कैसा लगा, इस वीडियो को कमेंट बॉक्स में जरूर बता देना। और अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी तो इस वीडियो को लाइक कर देना और अगर आप ऐसे ही यूट्यूब से रिलेटेड टिप्स एंड ट्रिक की वीडियो देखना चाहते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर देना और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर देना। तब तक के लिए चलते हैं दोस्तों, बाय बाय।
Game. It's a rich thing.